नवस्ते, सबसे पहले तो आप सभी को प्रधान मंत्री राष्ट्रिय बाल पुरसकार जीतने की बहुत बहुत बधाई जबसे आपको पता चला होगा कि आपका नाम इस पुरसकार के लिए चुना गया है, आपकी बेसबरी बढ़ गई होगी आपके माता, पीता, दोस, टीचर्स, वो सब भी आपके जितना ही एक्साइटर होगे आपकी तरह मैं भी आपसे मिलने का इंतजार कर रहा था, लेकिन कोरोना की वज़े से अभी हमारी वर्श्यूल मुलाकाती हो रही है पैरे बच्चों, आपने जो काम किया है, आपको जो पुरस्कार मिला है, वो इसलिए भी खास हैं, क्योंकि आपने ये सब कुछ कोरोना कान में किया है, इतनी कम उमर में भी आपके ये काम हरान कर देने वाले हैं, कोई खेल के एक शेत्र में देश का नाम रोशन कर रहा है, कोई तो अभी से ही रिसर्च और इनोवेशन कर रहा है, आप में से ही कल देश के खिलाडी, देश के वैज्ञानिक, देश के नेता, देश के बड़े-बड़े CEO's भारत का गवरो बढ़ाने की एक परंपरा दिखाई देगी, अभी जो वीडियो फिल्म चल रही थी, उसमें आप सब की उपलब्दियों पर विस्तार से बात की गई है, आप में से कई बच्चों के बारे में तो, मुझे बीच-बीच में पता चलता रहता है, सुन चुका हूँ, अब जैसे देखिए, मुंबई की बेटी है हमारी काम्या कारिसी के इन, आप को याद होगा, मैंने मन की बात में भी एक बार उसके विशे में जिक्र किया था, आईए आज हम काम्या सही बात करते हैं, उनसे ही शुरू करते हैं, उनसे पूछना जुरूर चाहता हूँ, काम्या भी हाल फिल हाल मैं, मैं नहीं मानता हूँ, आप चैंच से बैठती होगी, कुछ नू कुछ करती होगी, तो किस नए परवत पर आपकी विजय प्राप्त कर की है, क्या किया इन दिनों कुछ, या फिर कॉरोना की वज़े से कुछ कठिनाईयां आ गई, क्या हुआ? सर, कॉरोना ने पूरे देश को ही थोड़ी कठिनाईयां दी है, पर आज यू सेड, हम ऐसे बैठे नहीं रह सकते, हमें कॉरोना के बाद भी स्ट्रॉंग बाहर आना है, तो मैंने अपनी ट्रेनिंग और पूरी रोटीन कॉरोना के दोरान भी जारी रखी है, और अभी हम इ हैं, जो जमू कश्मीर में हैं, और मेरे अगली क्लाइम के लिए ट्रेन कर रहे हैं, जो नॉर्ट अमेरिका में माउंट देनाली है, और हम जून इस साल में माउंट देनाली चड़ने के लिए अभी ट्रेन कर रहे हैं सर, तभी आप बारा मुला में हैं? जी सर, थैंक्फिल कि आफिस ने हमें बहुत हेल्प किया है और उन्होंने भी पिछले तीन दिनों से 24-7 काम किया है और हम यहां पे बारा मुला में आके आप से मुलाकात कर पाएं तो आपके साथ और कौन है परिच्चे करवाई आपके साथ यह मेरी ममी है और यह मेरे पापा है सर नमस्कार चल मैं आपको तो विशेश रूप से अभिनांदन करता हूं अचा सबसे बड़ा एवोड तो आपके लिए आपकी मैनत और आपका मनोबल है और आप तो पहड़ों पर चड़ती हैं ट्रेकिंग करती हैं और पूरी दुनिया घूमती हैं और अचाना के कॉरोना के कान सब बंद हो गया तो यह साल कैसे बिताया क्या करते थी सब्सक्राइब करना को एक ऑपरचुनिटी समझा कि हालंकी में परवत नहीं जाके पर मैंने यह समझा कि इस ताइमें में दूसरों को अपने समेट तक मौचने के लिए इंस्पायर कर सकती हूँ तो मैं बहुत सरे स्कूल्स और इंस्टूशन में वेबिनार्स दे रही हूँ और मेरे मिशन के बारे में भी बता रही हूँ और उसका मेसेज भी स्प्रेड करना चाहते हूं लेकिन फिजिकल फिटेस के लिए भी तो कुछ करना पड़ता होगा जी सर यूश्वली हम रानिंग और साइकलिंग के लिए जाते थे बट पहले लॉगडाउन में यह अलाउड नहीं था तो हम जो 21 स्टोरी की बिल्डिंग में रहते हैं मुंबै में हम वहां पे सीडिया उपर नीचे चड़ते थे फिटनेस के लिए और होती है पता ही नहीं चलता होगा यहां तो आज बारा मुला में काफी ठंड में रहती होगी आप जी सेडिया ने निश्चित तोर पर सभी को प्रभावित किया है लेकिन एक बात मैंने नोट की है कि देश के बच्चे देश की भावी पीड़ी ने इस महामारी से मुकामला क करने में बड़ी भूमी का निभाई है साबुन से 20 सेकंड हाथ धुलना हो यह बात बच्चों ने सबसे पहले पकड़ी और मैं तब सोशल मीडिया पर कितने ही वीडियो देखता था जिसमें बच्चे कोरोना से बचने के उपाएं बताते थे आज एवोर्ड ऐसे हर मासमाज जहां बच्चों से सीखने का कल्चर होता है वहां बच्चों के व्यक्तित्व का तो बहुत विकास होता ही है साथ साथ बड़ों में भी ठहराव नहीं आता सीखने की ललस बनी रहती है उनका उत्सा बना रहता है और बड़े भी सोचते हैं और स्वाभावी का वाह हमारे बच्चे ने कहा है तो हम जुरू करेंगे हमने ये कोरोना के समय भी देखा है और स्वच्छ भारत मिशन के दोरान भी मैंने बराबर देखा है बच्चे जब किसी कौच से जुड़ जाते हैं तो उसमें सफलता मिलती है काम्या आपको आपके माता-पिता को आपके ट्रेनर्स को सबको मैं बहुत बधाई देता हूं बहुत शुब कामना कर देता हूं और आप कश्मीर का मजा भी लिजिए और नए साहस के साथ आगे भी अपनी हिल्थ अपनी फिटनेस का ध्यान रखिए नई नई उचाईयों पर पहुचिए नई नई चोटियों को पार कीजिए प्यारे बच्चों हमारे साथ जारखन की एक बेटी आज है सविता कुमारी उन्हें खेलों में उत्रुष प्रदर्सन के लिए ये पुरश्कार म आप कैसे मन मनाया कि आप आर्चरी या निशानेबाजी आपको उसमें आगे बढ़ना है विचार कहां साया है और इसमें आपके परिवार का सपोर्ट तो रहा ही होगा तो मैं जरूर आप से सुनना चाहता हूं ताकि देश के बच्चे जारखन के दूर सुदूर जंगलों में हमारी एक बेटी क्या पराक्रम कर रही है वो देश के बच्चों को प्रेणा मिलेगी बताइए सर मैं कस्तुबा गांधिबाल का विदाल में पराइब करती थी औहीं पर हमको प्रेणा मिली आर्चरी सीखने का हां आपने तो देश के लिए मेडल लाना भी शुरू कर दिया है पुरे देश की शुक्रम नहीं आपके साथ है आगे के लिए आपके मन में क्या लक्ष है कहां तक खिलना है सबसे पहले शुरू आपने किया तो अभी तुम्हें बाहर जाना होता है तो मंभी पपा कुछ तीन्ता नहीं होते हैं न अभी तो सर है ना साथ में तो सर किसा जाते हैं अच्छा आप ओलेंपिक तक जाएं गोल लेकर आएं यह आपके सपने वाकई हिंदुतान के हर बच्चे को नए सपने सजने की प्रेणा देते हैं मेरी शुबकामना हमेशा आपके साथ है स्पोर्ट की दुनिया में जारखन का जो टेलेंट है उस पर पूरे देश को गर्व है और मैंने तो देखा है कि जारखन की बेटियां बड़ा कमाल कर देती हैं जी कैसे कैसे खेल कुद में अपना नाम बना रही है छोटे चोटे ग्रांगों चोटे चोटे शेहरों में आप ज़से टैलेंट जब भार निकलता है दुनिया भर में जाकर देश का नाम रोशन करता है सवीता आपको मेरा बहुत-बहुत आशिदावाद है बहुत आगे बढ़िए थैंक यू सर जब ऐसे साथियों इस बार राष्ट हमारी कुमारी नविश किशम बहतर पेटिंग्स बनाने के लिए उसको आज पुरुसकार मिला है बताईए बेटा बनीश हम आप से सुनना चाहते हैं आप बहुत अच्छी पेटिंग करती हैं रंगों में तो वैसे ही बहुत उर्जा होती हैं और वैसे तो नौर्थ इस मुझे बताए गया हैं कि आप ज्यादा तर एनवार्मेंट पर परियावरन पर ग्रीनरी पर पेंटिंग बनाती हैं और यही विशे आपको इतना क्यों आकर सित करता हैं सबदियों अबने समे, बन्वेस अभर एंप केश। बन्या टोक्ति नहीं थी क्यों करता हैं तो यह ष्हांट हैं Company in this case I'm and I made paintings based on environment because nowadays our environment is getting dirtier day by day so there's a lot of pollution even in Manipur also a lot of pollution is there so I want to change it by planting more trees and save our environment our plants and animals are our rare spaces I want to save them so in order to spread this message is to the people as an artist I drew this painting based on this time I just have to prepare maybe or coi hey jo painting karthane pita ji maata ji bhai cha cha koi no sir I'm my father is a businessman and my mom is a homemaker I'm the only artist yeah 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 yes sir no sir they supported me a lot they supported me a lot yeah you are very lucky ho aap to a cha aapki umbra chhoti si hai leki vichaar baut bade hai ji achcha painting ke alawa aapki kya kya hobi hai sir I love to sing I love singing and I love to do gardening also they gave a map map kya bar Manipur aya hoon or hagi prakruti bhoat akarsit karthi mera anubhavi vat tahayvaha aar prakruti ko lekar maha ke logoo me joe ek prakarki sraddha hai prakruti ki raksha ke liye pure north east mein har koi vyaakti apna jaan laga deeta hai jo Manipur mein whi dekhha jata hai aur mai maantangho ke bhaot unche samushkar hai achya ap gaana gaati ho da apne brata aya kuchh suna hooghi mujhe yes sir I would like I'm not a professional singer but I would love to so uh uh so uh this is uh our folk song called chingda shat pi inghe le uh huh chingda shat pi inghe le chi na da na kyen ki ba ho kalak i ho kalak i malang baisu kaidau de malang baisu kaidau de lai ranga lai kho gluoy bagi ho kyen bani ho kyen bani ho kyen bani ho kyen bani ho thank you sir satsang हमारे देश के बच्चे इतने टैलेंट के साथ जिंदगी को जी रहे हैं उनकी जितने प्रसमसा की जाए कम है अब देखिए एक तरफ बहत्रीन पेंटिंग बनाने वाली बिटिया है तो करनाटका के राकेश क्रश्णभी हैं राकेश को खेती से जुड़े इनोवेशन के लि बढ़ाई देता हूं और मैं जुरूर आपसे बात करना चाहूंगा राकेश आपका प्रुफाइल जब मैं देख रहा था तो यह मुझे बहुत अच्छा लगा आप इतनी कम उमर में ही इनोवेशन कर रहे हैं और वो भी आप हमारे किसानों के लिए सोच रहे हैं आप साइ करनों के लिए इनोवेशन करना है यह कोई बहुत मामुली बात नहीं है जी तो मैं जरूर सुनना चाहूंगा कि यह मन कैसे लग गया आपका यह काम के लिए कैसे मन लग गया तो फर्स्ट अफॉल नमस्कार शुभमा जियान आपके लिए और सर मैं बोलना चाहता हूं कि हा और सायंस और सैंस घ्यां में तो ईन्टेस्त रहा हं था लेकिन सर्मेरे पापा एक किसान है और मैं आघ्यार परवल्यम लिए कि में जो किसान है अमारे राष्ट्री और अन्नादाथ हैं उनको कुछ कॉंट्रिब्यूट करो जो मैरे टेक्नोलोजी का इनोवेशन है इसलिए मैंने उनको कॉंट्रिबूट करने के लिए मैंने एक मेशिन बनाया है तो अलड़ी जो एक्जिस्टिंग प्राक्टिस है उन स से 50 परसेंट से भी ज्यादा प्रॉफिटेबल मेरे मेशीन है सर अच्छा तो कभी प्रयोग किया क्या प्रयोग किया है तो एक बोलना चाहता हूं कि सर यहिप समय घ्योग क्या सबसे ज्यादा जो परक्राक्डिकली उससे पता कि मेरे मेशीन सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल सबसे ज्यादा जैमिनेशन से garlic डेता हैं सर सो क्या है कि आज जो building labor चाहिए farming के लिए यानि किसान को जो labor चाहिए उसका charge तो skyrocket हुआ है चो ज्यादा हुआ है और हमें स्किल्ड लेबरर नहीं मिलते हैं सर तो इसलिए मैंने मिल्टी एक ही साथ कर सकता है और बहुत ज्यादा पैसा और टाइम कथम एजी ली कर सके अपने बनाया अख़बारों में छपा लोगों को पता चला तो यह जो होते हैं बिजनेस कंपनिया वोगे स्टार्ट अप वाले होते हैं करते हैं बहुत बड़ा बनाते हैं ऐसा कुछ हुआ क्या हां सर दो तीन और दो तीन कंपनी से पूछा उन्होंने पूछा मेरे से और मैं फेस्टिवल आफ इनोवेशन राष्टरपती बहुन का एक पार्टिस्पेंट था और वहां पी उन्होंने आकर पूछा ता सर लेकिन म हैं अभी में काम करना चाता हूं और और बी अच्छा तरीके से में बनाना चाता हूं सर अचंचर लेकर वह उसमें अप नेर इंट्रेस्ट ले करके तुम्हें और मदद कर रहे हैं क्या और को WA से राटि के लोग कोये और मदद करते हैं क्लft हाँ सर मेरे जो टीचर से मेरे हाई स्कूल के और अभी जो प्री उनिवर्सिटी कॉलेज के चो लेक्चरर से सब लोग मुझे गाइडेंस देते हैं सर और मोटिवेट करते हैं सर एवरी सटेप उओ मुझे झाया है सर तो आज मय जो भी हूँ सब उनुक के वज़े वज़े से हूँ और जो उनोंने मुझे इंस्पार किया है उसी तरीके से मैं इस लेविल पर को हैं सर तो आप तो डबल डबल अभिनेंदन के अधिकारी हैं राके से बास आई हैं कि आधुनिक क्रशी ये आज हमारे देश की जरुवत है और मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगा कि इतनी छोटी उम्र में हैं आप ना सिर्फ इसे समझ रहे हैं बलकि क्रशी को आधुनिक बनाने के लिए टेकनलोजी से जोडने के लिए प्रयास भी कर रहे हैं आप ऐसे ही सपल होते रहें आपको मेरी तरफ से बहुत सुबकामना है और आपके माता पिता का मैं धन्यवात करता हूँ को उन्होंने बेटे को इस काम के लिए प्रयरित किया है जो देश के किसानों के काम आने वाला है आईए हम यूपी चलते हैं यूपी के अलिगड के रहने वाले मुहमत सादाब इनसे बात करते हैं जैसे यहां बताया गया है कि मुहमत सादाब ने अमेरिका तक में भारत का जंडा गाड़ा है, देश का नाम रोशन किया है शादा आप अमेरिका में युवा एम्बेसेडर की तरह काम कर रहे हैं स्कॉलर्टीब हासिल करके अलिगर्ड से अमेरिका तक की आत्रा आपने की कई एवर्ड भी आपने जीते और विमन एम्पावर्मेंट के लिए काम भी कर रहे हैं इतना सब करने की प्रेणा आपको कहां से मिलती है आदरने प्रदान मंत्री जी नमश्कार सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि मेरे मैं अलिगर्ड मुस्लिम विश्य उद्याले का ग्यार्वी कप्छा का चात्र हूँ और इतना सब कुछ करने की प्रेणा मुझे अपने माता पिता एवं अलीगर मुस्लिम विश्य दिल्ले के टीचर उसे मिलती है जैसा कि हमारे हम सब जानते हैं कि अलीगर मुस्लिम उनिवर्सिटी एक ऐसी जगा है जिसने इस दुन्या को बहुत अच्छे अच्छे जेम्स दी है ऐसा ही मैं चाहता हूँ कि मैं भी अलीगर मुस्लिम उनिवर्सिटी के नाम रोशन करूँ और देश के लिए कुछ कर गुजरूँ तहाप के माता जी पिता जी भी कुछन कुछ ऐसा करते थे कि तुमारे पास ही सब करवाते हैं नहीं मेरे माता पिता का शुरू से ही सपोर्ट रहा है कि जैसा मेरे माता पिता का कहना है कि जैसा कि डॉक्टर एपी जी अबुल कलाम आजाद सर थे उन्होंने देश को इतनी बड़ी मिसाइल दी जो आज देश हमारा किसी का महताज नहीं है तो ऐसा ही मेरे माता पिता का कहना है कि आप भी कुछ देश के लिए ऐसा करो कि देश आपको सालो साल जाज रखे देखे आप वाकई देश का नाम रोशन कर रहे हैं अच्छा आगे क्या सोचा है कुछ तो जुरूर मन में बड़ी-बड़ी बाते आती होगी अप तो और अपने देश का नाम रोशन करूँ वा? दुनिया मैं भारत का नाम और उंचा हो नए भारत के पहचान और मज्बूत हो ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारे देश के नौजवानों के उपर है और शादाब मेरी आपको बहुत शुक्वामना है आपके मन में बहुत क्लारिटी है और अब्दुल कलाम जी को आप हीरो के रुप में आपके परिवार में आपके माता-पिता ने जो आपके दिमाग में बच्पन से भरा हुआ ऐस अपना मैं आपके माता-पिता को भी बहुत बधाई देता हूं कि उन्होंने आपको सही रास्ता दिखाया हीरो कैसे हो, आइडियल कैसे हो ये बच्पन में आपको सिखा दिया और जिसने आपकी जिन्दिगी को बना दिया और आपने आपके माता-पिता ने जो मंत्र दिया उसको जीना सिख लिया इसलिए मैं आपको बहुत बधाई देता हूँ और आपको बहुत शुप कामनाई देता हूँ आईए अब हम गुजराद चलते हैं गुजराद के मंत्र जितेंद्र हर्कानी उससे बात करते हैं मंत्र जितेंद्र को स्पोर्ट की दुनिया में तैराकी में अच्छे प्रदेशन के लिए राष्ट्रिय पुरस्कार मिला है मंत्र कैम चो चालो मजा माचे तारी साथे कौन कौन से माईस साथे पापा आने ममी जे पापा नू नाम चू जितेंद्र भाई आने ममी नू बिदल्बेन तो ये तो बदा फर्यात करे चे काम मंत्र आमारू मान तो नदी मंत्र गर्मा जगडा करे चे ये वाद साची चे अच्छा बंत्र ये बताईए देश भर के लोग आज आज आप तुम्हें देख रहे हैं तुमने इतना बड़ा साहस करके देश का नाम रोशन किया है देख मैं भी जब बच्पन में था मेरे गाओं में वड़नगर में तो हमारी यहां बड़ा तालाब था तो हम सब बच्चे तैरते थे लेकिन वो तैरना और तुम्हारा तैरना उसमें बहुत बड़ा अंतर है काफी ट्रेनिंग होती हैं काफी मेहनद करनी पड़ती हैं और आप तो तेराकी में रेकॉर्ड बना रहे हैं और पेरणा बन गया हैं आप तो एथलेट हैं और एथलेट तो लक्ष के लिए बहुत फोकुस होते हैं बताईए मैं आपके पात से जानना चाहता हूँ आपका लक्ष क्या है क्या करना चाहते हैं कैसे आगे बढ़ना चाहते हैं सुखरवा मांगत इंटरनेशनल सुखरवा मांगत हाँ बटा बताओ मेरे साथ बात करो को मारे चाल या को मॉनिंग सर्व इथा आब है आप मेर्ड बनना चाहता हूं इराव के गोल्ड का बेस्ट विमर नचाहता हूं और आपके जैसा बसरता हूं और आपके जैसे देश की सेवा करना चाहता हूं देखिए आपके मन में ये इतना सपना है मुझे पक्का विश्वास है कि आपके माता पिता जिस समर्पन भाव से तुम्हारे लिए अपना समय खपा रहे हैं आप ही उनकी जिनकी के सपने बन गए हो आप ही उनकी जिनकी के मंत्र बन गए हो और इसलिए आप जो पुर्शार्त कर रहे हो जिस हिम्मत और महनत के साथ कर रहे हो आपके माता पिता कोई नहीं आप जैसे बच्चों के जितने बाता पिता है उन सब के लिए भी आपके माता-पिता प्रेरणा है और आप भी प्रेरणा है और इसलिये मैं आपको भ collectorई देता हूँ भूद अच्छे उमंग के साथ आप बात कर रहे तो यह अपने आप में भोद बड़ी बात है मैं आपको भूद बधाई देता हूँ और मुझे कभी किस तो तुमने जहड़ा क्यों नहीं किया कोच से अभी तक मिलवाया नहीं तो आप ही आजाओ मैं तो जब मैं गुजरात आओंगा मिलने आओगे जरूर तो राजकोड का गांठिया लेके आना पड़ेगा गांठिया जोले की समसारी की जोले भी खोगे आरही जोले चाई तो गांठिया गांठिया सब लेके आएंगे और रची कळैंगे तो चाई भी पिलाएंगे सबास तल यह बहुत बधाई आपको बहुत एच्छी वात ही बताई आप सबने प्यारे बच्चों इस बात्चित से आप सभी को मिले अवार्ड से यह समझ आता है कि कैसे जब एक छोटा सा आइडिया एक राइट एक्षन के साथ जुड़ता है तो कितने बड़े और प्रभावसारी रिजल्ट आते हैं आप सब खुद इसका कितना बड़ा उधारन है आज आपकी ये जो उपलब्दियां है इसकी शुरुआद भी तो किसी विचार से एक आइडिया से होगी होगी अब जैसे पस्चिम मंगाल के सोहार्द डे हैं वो पवरानिक कताओं और देश के गवरोवसाली इतियाद से जुड़ा लेखन करते हैं जब उनके मन में पहली बार ये विचार आया होगा कि इस दिशा में बढ़ना है लिखना है तो वो सिर्फ सोच कर नहीं बैठ गए उन्होंने सही एक्षन लिया लिखना शुरू किया और आज इसका नतीजा हम देख रहे हैं ऐसे ही असम के तनूज समदार है बिहार की जोती दो बच्चों का जीवन बचाने वाले महराष्ट के कामेश्वर जगनात भागमारे सिक्किम के आयूश रंजन पंजाब की बेटी नामिया जोशी हर बच्चे की परदिवा उनका टैलेंट देश का गवरो बढ़ाने वाला है मेरा तो मन है कि आप सभी से बात करता रहूं आप एक भारत श्रेश्ट भारत की बहावती सुंदर अभिवक्ति हैं लेकिन समय के अभाव की वजह से ऐसा संभव नहीं है साथियों संस्कृत में एक बढ़िया श्लोग है और जब हम छोटे थे तो हमारे टीचर हमें शु उद्यमें नही सिद्धनती कार्यानी नमनोरत है अर्थात कारिय उद्यम से ही महनत से ही सिद्ध होते हैं केवल कलपना करते रहने से नहीं होता है एक आइडिया जब एक्षन से जूर जाता है तो उसे कितने और एक्षन भी शुरू हो जाते हैं जैसे कि आपके सभलदाने कितने और लोगों को प्रेरित किया है आपके दोस्त, आपके साथ ही और देश के दूसरे बच्चे कितने ही बच्चे जो आपको टीवी पर देख रहे होंगे अकबार में आपके बारे में पढ़ेंगे तो वो भी आपसे प्रेना लेकर आगे बढ़ेंगे नहीं संकल्प लेंगे और उन्हें पुरा करने के लिए भरसक प्रयास करेंगे ऐसे ही उनसे और दूसरे विवाओं को भी प्रेना भी लेगी यह साइकल ऐसे ही बढ़ती जाती है लेकिन पहरे बचों एक बात मैं आपको और भी कहना चाहूँगा मेरी ये बात हमेशा याद रखी था कि ये पुरसकार आपके जीवन का एक छोटा पड़ाव है आपको इस सफलता की खुशी में खो नहीं जाना है जब आप यहां से जाएंगे तो लोग आपकी खुब भावाई करेंगे अख़बार में आपको नाम भी निकल रहा है आपके इंटर्वी भी हो जाएंगे लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये वहां वाही आपके एक्शन की वज़े से है आपके कर्म के कारण है आपके कमिटमेंट के कारण है वहां वाही में भटक कर अगर एक्शन रुक गए या आप उससे ही डिस्कनेक्ट हो गए तो यही वहावाही आपके लिए माधा बन सकती है अभी तो आगे जीवन में आपको और भी बड़ी सफलता है हासिल करनी है और एक मैं सुझाव देना चाहूंगा आप जुरूर कुछ रुक पढ़ते होंगे लेकिन आगरा पुरवक आपको जिसके भी पसंद आए है हर साल कोई ने कोई एक जीवनी जरूर पढ़िए वो आत्मकता भी हो सकती है जीवनी भी हो सकती है वो किसी वैज्ञानिक की भी हो सकती है खिलाडी की हो सकती है किसी बड़े किसान की हो सकती है किसी बड़े फिलोसाफर की लेखक की जो भी आपको मन पढ़े तै किजिए साल में एक बार एक जीवनी बहुत मन से पड़ूँगा कम से कम एक जीवनी आप देखिए जीवन में लगातार नई प्रेणा मिलती रहेगी मेरे नवजवान साथियो मैं चाहूँगा कि आप इन सारी बातों को जुरूर महत्व देंगे लेकिन मैं कुछ तीन बाते और जोड़ना चाहता हूँ पहले निरन तर्ता का संकल्प यानि आपके काम की गती कभी रुकनी नहीं चाहिए कभी शिथिल नहीं पड़नी चाहिए जब भी एक काम पुरा हो तो उसके आगे नया सोचते ही रहना चाहिए दूसरी बात मैं कहूँगा देश के लिए संकल्प जो काम करें वो सिर्फ अपना काम मान करके न करें मेरा काम मेरे लिए काम ये सोच हमारे दायरे को बहुत सिमित कर देती है जवाब देश के लिए काम करेंगे तो अपने आप आपका काम कहीं ज़्यादा बढ़ जाएगा बहुत बड़ा हो जाएगा बहुत लोग ऐसा लगेगा कि जैसे आपके काम के लिए कुछ न कुछ कर रहे हैं आपका सोचने का विस्तार ही बदल जाएगा इस साल हमारा देश आजहादी के 75 साल में प्रवेश कर रहा है आप सभी सोचिएगा ऐसा क्या करें कि देश और आगे बढ़े और तीसरी बात मैं जरूर कहना चाहूँगा वो है विनम्रता का संकल्प हर एक सभलता के साथ आपको और ज़्यादा विनम्र होने का संकल्प लेना चाहिए क्योंकि आप में विनम्रता होगी तो आपकी सभलता को सेंकडो हजारो और लोग भी आपके साथ मिलकर सेलिब्रेट करेंगे आपकी सभलता खुद अपने आप ही बड़ी हो जाएगी तो मैं मानू कि आप ये तीनों संकल्प याद रखेंगे एक दम पक्का याद रखेंगे और मुझे विश्वात है कि आप लोग बहुत फोकस होते हैं तो जरूर भी भूलेंगे नहीं और मुझे मालूम है आप न भूलेंगे नहीं किसी को भूलने देंगे आगे और भी बड़े-बड़े काम करेंगे आपके जीवन में आगे के जो सपने हैं आपके वो सपने पूरे हो और लगातार ऐसे ही सफलताओं से आप आप सभी नौजवान, सब दच्चे देश को आगे बढ़ाते रहें इनी शुपकामनाओं के साथ आपके परिवार जनों को आपके शिक्षक जगत के साथियों को दन्हें और आप सब बच्चों को अने अनेक आशिरवाल देता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद लेटेस्स अपडेट और खब्रों के लिए डिवेण इंडिया को सब्स्क्राइब करे और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आईकोन को दबाना मत भूले